दोस्तों, आज मेरे पास है Motorola Edge 50 Fusion। इस फोन को इंटरनेट पे खूब तारीफ मिल रही है। इवन फ्लिपकार्ट पे भी इसकी 4.5 से अबो की रेटिंग है। इनफैक्ट इस फोन से खींची हुई ये कुछ फोटोज आप देखो, इस बजट में बहुत कम फ़ोन ऐसी फोटोज ले पाते हैं। और सिर्फ कैमरा ही नहीं, डिज़ाइन और सॉफ्टवेयर को लेके भी इसकी तारीफ की जा रही है। वैसे इस फ़ोन को यूज़ करते हुए मुझे 50 दिन हो चुके हैं, तो अच्छा बुरा जो भी एक्सपीरियंस रहा सब आज आपके साथ शेयर करूंगा। अब सबसे पहले आप फ़ोन की unboxing करेंगे तो कोई नाराज़गी नहीं होगी, क्योंकि बॉक्स में सारा कुछ दे रखा है। और जैसे ही हम फ़ोन को हाथ में लेते हैं, ये काफ़ी स्लिम और हल्का फील होता है। और चूंकि इसका बैक पैनल प्लास्टिक का बना है, इसलिए दिखने में भी प्रीमियम लगता है। बट एक क्वेश्चन आपके मन में आ सकता है कि ये वीगन लेदर है तो कुछ टाइम बाद गंदा तो नहीं होगा? तो हाँ, ये आर्टिफिशियल लेदर है तो गंदा हो सकता है, बट बैक कवर होगा तो बच जाएगा। वैसे इसके बैक साइड में भी कर्व है तो पकड़ने में ग्रिप अच्छी मिल जाती है। इनफैक्ट मैंने तो इसे सिंगल हैंडेड भी यूज़ किया है तो भी कोई दिक्कत नहीं आई है। तो ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी अच्छी है और वीगन लेदर की वजह से दिखने में अट्रैक्टिव लगता है। और अट्रैक्टिव लगने की एक और वजह है, इस फोन के जो कलर्स हैं वो भी दूसरे फोन से अलग और यूनिक है। प्राइसिंग की बात करें तो ये फोन आपको तेईस हजार रुपये का मिलेगा और ये प्राइस बिना ऑफर के है। बाकी जब आप बाय करो तो ऑफर चेक कर लेना, कार्ड डिस्काउंट भी मिल सकता है। अच्छा दोस्तों, इस फोन की थिकनेस काफी कम है तो आपको three point five M M headphone jack का पोर्ट नहीं मिलता है। इनफैक्ट इसमें ड्यूल सिम स्लॉट है तो मेमोरी कार्ड लगाने का ऑप्शन भी नहीं है। मल्टीमीडिया के लिए ड्यूल स्टीरियो स्पीकर्स मिलते हैं। स्पीकर्स लाउड होने के साथ साथ बेस और ऑडियो क्वालिटी भी अच्छी है। इनफैक्ट स्पीकर और हेडफोन दोनों में डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट है, तो हेडफोन से भी ऑडियो क्वालिटी अच्छी मिलती है। बट एक चीज मुझे थोड़ी डिसअपॉइंटिंग लगी, इसमें वाइब्रेशन मोटर एवरेज टाइप की है, तो अगर आप हैप्टिक ज्यादा यूज करते हो तो वो सॉलिड वाली फील नहीं आती है। एक और बात, इसमें इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है। हालांकि ये बहुत फास्ट तो नहीं है, बट एक बार में फ़ोन अनलॉक हो जाता है। अब जितना सुंदर इसका बैक है उससे भी सुंदर इसका डिस्प्ले है और ये 6.7 इंच का कर्व डिस्प्ले है। डिस्प्ले का कलर आउटपुट मुझे बहुत अच्छा लगा और कंटेंट वगैरह देखने में भी मजा आता है। यूट्यूब में आप 4K resolution में वीडियो देख सकते हो और नेटफ्लिक्स में भी फुल एचडी वीडियो देख सकते हो। डिस्प्ले क्वालिटी तो नो डाउट बहुत अच्छी है, लेकिन लोगों का कंसर्न है कि इसमें एचडीआर वीडियो का सपोर्ट नहीं है। मैं भी मानता हूँ कि एचडीआर सपोर्ट होना चाहिए था, लेकिन इंटरनेट पे हम जो भी वीडियो देखते हैं उनमें से ज़्यादातर वीडियो एचडीआर नहीं होते हैं, इसलिए एचडीआर सपोर्ट को लेके ज़्यादा कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। प्राइस वाइज डिस्प्ले क्वालिटी बहुत अच्छी है और प्राइस के हिसाब से ब्राइटनेस की बात करें तो 1600 निट्स की पीक ब्राइटनेस है। और मैंने फ़ोन को घर में यूज़ किया है, बाहर धूप वगैरह में भी यूज़ करके देखा है, तो विजिबिलिटी को लेके मुझे कोई दिक्कत नहीं आई है। और डिस्प्ले प्रोटेक्शन में भी ब्रांड ने कोई कंजूसी नहीं की है। गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन मिलता है जो कि अच्छा खासा प्रोटेक्शन दे देगा। बट डिस्प्ले पे स्क्रीन प्रोटेक्टर लगा हुआ नहीं आता है तो वो आपको अलग से लगवाना पड़ेगा। और इसमें एक्वा टच डिस्प्ले है तो हाथ गीले होने पर भी टच सही से काम करता है, जबकि इससे भी महंगे कई फोन में ये फीचर नहीं मिलता है। बाकी इसमें प्रॉपर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले नहीं है, हमेशा ऑन नहीं रहता है, टैप या शेक करने पे आ जाता है। एक और चीज जो सुनने में बड़ी लगती है, इसमें 144 फोर हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट है और मैंने चेक किया मोस्टली सभी ऐप्स में 144 हर्ट्ज का सपोर्ट है, तो सुपर स्मूथ एनिमेशन देखने को मिलते हैं। और इसमें आपको ऑटो रिफ्रेश रेट भी मिल जाती है जो कि 60, 90 और 120 हर्ट्ज के बीच स्विच होती रहती है। तो डिस्प्ले डेफिनेटली प्रीमियम फील होता है, बस एचडीआर का सपोर्ट नहीं है, बाकी सब ठीक है। अब कनेक्टिविटी के लिए इसमें 13 5G बैंड मिलते हैं और मैंने टेस्ट किया तो 5G की स्पीड भी तगड़ी मिल रही थी और 5G प्लस के सिग्नल भी शो होते हैं। इनफैक्ट इसमें VoNR कॉल का सपोर्ट भी है, तो कॉलिंग करते टाइम भी 5G नेट चला सकते हो। हालांकि VoNR कॉलिंग अभी सभी सिटीज़ में अवेलेबल नहीं है। बाकी मैंने कॉल वगैरह भी करके देखी तो कोई दिक्कत नहीं आई है। हालांकि वाईफाई कॉलिंग करते हैं तो कॉल ड्रॉप की दिक्कत आती है, तो आप वाईफाई कॉलिंग को बंद करके रखिए तो ज़्यादा बेटर एक्सपीरियंस मिलेगा। वैसे कॉलिंग के लिए इसमें गूगल डायलर मिलता है, तो कॉल रिकॉर्डिंग करते टाइम अनाउंसमेंट सुनाई देता है, तो इस चीज़ का आप ध्यान रखना। अब इस फोन के फेवरेट पार्ट सॉफ्टवेयर पे आते हैं तो इसमें मोटो की लेटेस्ट हेलो यूआई मिलती है जो कि एंड्रॉइड 14 पे बेस्ड है। हेलो यूआई स्टॉक एंड्रॉइड से मिलते जुलता ही फील होता है, बट इसमें बहुत सारे एक्स्ट्रा फीचर्स भी मिल जाते हैं। जैसे स्मार्ट कनेक्ट का फीचर है, तो आप अपने फोन को वायर या वायरलेसली पीसी से कनेक्ट कर सकते हो। फिर किसी भी एंड्रॉइड एप्लीकेशन को पीसी में यूज कर सकते हो, फोन के कैमरा को एज ए वेबकैम यूज कर सकते हो और फाइल्स वगैरह भी इजीली ट्रांसफर कर सकते हो। इसमें आपको फैमिली स्पेस भी मिलता है, घर में अगर छोटे बच्चों को फोन देना है तो। बाकी वीवो रियलमी के जैसे इसमें ऐप लॉक ड्यूल ऐप देखने को नहीं मिलेगा, बट ये सारे काम आप मोटो सिक्योर के ऑप्शन में जाके कर सकते हो। इसके लिए आपको अलग से पासवर्ड सेट करना होगा। फिर इसमें जाके ऐप लॉक कर सकते हो, ड्यूल ऐप बना सकते हो, फाइल्स और डॉक्यूमेंट्स को छिपा के भी रख सकते हो। बाकी कुछ फीचर्स जैसे एज लाइटिंग मिल जाएगी, चॉप चॉप करके फ्लैश लाइट भी ऑन कर सकते हो। अदर फीचर्स की बात करूँ तो हेलो यूआई में आपको नया कंट्रोल सेंटर मिलता है जो कि दिखने में बहुत अच्छा लगता है, बट अभी इसमें थोड़े बग्स हैं तो ऑप्टिमाइजेशन की जरूरत है। इसके अलावा लॉक स्क्रीन में कस्टमाइजेशन के ढेर सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। बाकी इस फोन के एनिमेशन भी मुझे बहुत अच्छे लगे। ऐप ओपन या क्लोज करते हैं तो प्रॉपर स्मूथ एनिमेशन देखने को मिलते हैं। इनफैक्ट इस फोन की यूआई भी एकदम क्लीन है, कोई ब्लोटवेयर ऐप नहीं है। गूगल की कुछ ऐप्स मिलती है, उनको भी आप डिसेबल कर सकते हो। वैसे मोटोरोला ने इस फोन के लिए तीन साल के एंड्रॉइड अपडेट और चार साल के सिक्योरिटी अपडेट प्रॉमिस किए हैं, बट मोटोरोला के फोन में अपडेट थोड़े स्लो आते हैं, तो इस चीज में इंप्रूवमेंट की जरूरत है। अब परफॉर्मेंस की बात करूं तो इसमें आपको स्नैपड्रैगन 7s Gen 2 प्रोसेसर मिलता है और स्टोरेज UFS 2.2 है। इसका एंटुतु स्कोर 6.2 लाख आया है और सीपीयू थ्रॉटलिंग का भी कोई इशू मुझे देखने को नहीं मिला। तो अगर आप नॉर्मल यूजर हो, जैसे मूवी ज़्यादा देखते हो या सोशल मीडिया यूज करते हो, तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। इवन आप इसमें मीडियम लेवल की गेमिंग भी आराम से कर सकते हो। हालांकि इसमें कर्व डिस्प्ले है तो गेमिंग के लिए उतना परफेक्ट नहीं है। वैसे गेमिंग टेस्ट के लिए मैंने इसमें BGMI खेला तो BGMI में स्मूथ एक्सट्रीम के साथ साथ HDR एक्सट्रीम का ऑप्शन भी मिल जाता है और स्मूथ सेटिंग में मुझे 55 से 60 FPS के बीच फ्रेम रेट मिल रही थी। तो अगर आपको कैजुअल टाइप की गेमिंग करनी है तो ये प्रोसेसर करवा देगा, बट ये प्रॉपर गेमिंग फोन नहीं है, नॉर्मल यूजर को टारगेट करता है। वैसे इस फोन का सबसे हेडलाइन फीचर है, इसमें IP68 रेटिंग है, तो बारिश में भी इसे यूज कर सकते हो या कभी एक्सीडेंटली पानी में गिर जाए तो भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। वैसे कई लोग मोटोरोला को ट्रोल भी करते हैं कि इनके फ़ोन हीट ज़्यादा होते हैं तो ठंडा करने के लिए IP68 रेटिंग दे रखी है।
कोई सेंस है इस बात की?
खैर मजाक की बात अलग है, बट इस साल मोटोरोला के जो भी नए फ़ोन आए हैं सभी में हीटिंग के बहुत कम इशू दिखे हैं। ये भी बहुत कम हीट होता है। मेरे यूज में मैक्सिमम टेम्परेचर 44 डिग्री तक गया है, जो कि दिक्कत वाली बात नहीं है। इनफैक्ट इसे पिछले साल के एज फोर्टी से कंपेयर करूं तो बैटरी में भी इंप्रूवमेंट हुआ है। इस बार पाँच हज़ार एम एच की बैटरी दी गई है। वैसे आजकल पाँच हज़ार एम एच बैटरी कॉमन है, बट इतने पतले और हल्के फ़ोन में पाँच हज़ार एम एच बैटरी देना बड़ी बात है। और जब मैंने इसे यूज़ किया तो नॉर्मल यूज़ में मुझे सात घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम देखने को मिला है। इसके अलावा आइडल ड्रेन का इशू भी मैंने फेस नहीं किया। रात भर में तीन से चार परसेंट बैटरी ड्रॉप होती है, जो कि कॉमन है। एंड यहाँ पे सिक्सटी एट वॉट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है और चार्जर भी डब्बे में साथ में आता है, जो कि इसे 45 मिनट में फुल चार्ज कर देता है। तो बैटरी बैकअप और चार्जिंग स्पीड को लेके मुझे कोई दिक्कत परेशानी नहीं हुई। अब बात करेंगे बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट पे, तो आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं बात करता हूँ कैमरा की, तो पहले आप कैमरा स्पेसिफिकेशन देख लो। तो ये सारी पिक्चर्स मैंने इसके बैक कैमरा से ली है। जैसा कि आप देख सकते हो फोटो में डिटेलिंग बहुत ही तगड़ी है और स्किन टोन भी नेचुरल देखने को मिलता है। और चाहे नॉर्मल मोड हो या पोर्ट्रेट मोड, लाइट बैलेंस दोनों में अच्छा है। इसके अलावा नॉर्मल मोड में भी आपको 2x तक जूम देखने को मिल जाएगा। पोर्ट्रेट मोड में भी आप 25 mm, 35 mm और 50 mm पे फोटोज क्लिक कर सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हो एज डिटेक्शन और बैकग्राउंड ब्लर बहुत स्मूथ है। वैसे इस बजट वाले फोन में लो लाइट फोटोज कुछ खास नहीं आती है, बट इसकी फोटोज मुझे ठीक लगी। और इसमें थर्टीन एमपी का अल्ट्रा वाइड कैमरा भी है, इसकी क्वालिटी भी ठीक है और आप इससे मैक्रो फोटोज भी ले सकते हो। और ये सेल्फी पिक्चर्स देखो, स्किन का कलर कितना एक्यूरेट है। एक टाइम था जब मोटो की सेल्फी कुछ खास नहीं होती थी, बट अब देखो क्या ही मस्त सेल्फी आती है। डिटेल्स भी तगड़ी है और लाइट बैलेंस भी अच्छा है। तो सैंपल फोटो से आपको आइडिया हो गया होगा कि कैमरा डेफिनेटली बहुत अच्छा है। हालांकि ये कलर्स को थोड़ा बूस्ट करता है, पर दिखने में ऐसी पिक्चर्स अट्रैक्टिव लगती है। अब वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करें तो बैक कैमरा से आप फोर के थर्टी एफ पी एस में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। वीडियो स्टेबलाइजेशन मुझे बहुत अच्छा लगा, हालांकि कभी-कभी फोकस हंटिंग के इशू आते हैं। बाकी अल्ट्रा वाइड कैमरा से भी आप फोर के वीडियो बना सकते हो, ये बात मुझे काफी इंप्रेसिव लगी। इतना ही नहीं, फ्रंट से भी आप फोर के थर्टी एफ पी एस में वीडियो बना सकते हो, कुछ इस टाइप की क्वालिटी आपको मिल जाएगी। इसके अलावा आपको ड्यूल वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन मिल जाता है और ड्यूल फोटो कैप्चर करने का ऑप्शन भी है। तो मैं बोल सकता हूँ प्राइस को देखते हुए कैमरा बहुत अच्छा है। इनफैक्ट ये अंडर 25,000 के one of the best camera phone में से एक है। तो अब तक हमने खूब सारी बातें कर ली है, तो मुद्दे की बात यह है कि तेईस हज़ार में ये फ़ोन लेना चाहिए कि नहीं। तो मैं कहना चाहूँगा बिल्कुल ले सकते हो, बहुत तगड़ी डील है। खासतौर पे कैमरा मुझे बहुत अच्छा लगा, सॉफ्टवेयर भी क्लीन है और फीचर वगैरह भी खूब सारे मिल जाते हैं। इनफैक्ट दिखने में सुंदर होने के साथ साथ पकड़ने और यूज़ करने में भी कंफर्टेबल है। और ये सबसे सस्ता फ़ोन है जिसमें I P sixty eight rating मिलती है। तो अगर आपका इस फ़ोन को बाय करने का मन है तो डेफिनेटली ले सकते हो। इस प्राइस में ये full value for money phone है। तो ये था मेरा Moto Edge 50 fusion का रिव्यू। आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करके जाना। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Take care, bye bye.